हेलो डियर पैरेंट्स कैसे हो जैमातादी आज मैं आपके साथ आपके घर के नन्ने मुन्ने प्यारे से बेबी के लिए पोहा, सेव और ड्राइफूर्ट से बनने वाली हेल्दी फूट की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ इस फूट को खाने से आपके बेबी को भरपूर मातरा में फाइवर और कैलसियम मिल जाएगा जो की बेबी की हड्यों की मजबूती रखेगा और साथी साथ आपके बेबी का सारीरीक और मानसिक विकास बहुती अच्छे से होगा तो चलिए फटाफर से इस हेल्दी फूट को बनाना तियार करते हैं एक मिक्सिंग बाउल में एक खजूर ले लिया है खजूर की गुठली निकाल लेंगे दो काजू ले लिये हैं चार बदाम ले लिये हैं एक अख्रोड ले लिया है और तीन से चार दाने किस्मिश के ले लिये हैं एक बार अच्छे से साप पानी से पोहा ले लिया है, पोहे को अच्छे से 2-3 बास साप पानी से धोलीगे, पोहे को लगभग 15 मिनट तक भीगो के रखतेंगे अब इसके बाद दोस्तों एक मीडियम साइस का एपल ले लिया है, एपल को अच्छे से धोलीआ है, सिर्फ हमें एपल का हाफ सलाइस ही चाहिए जो ड्राइफ फूट्स हमने भीगो के रखे थे उसे एड़ कल लेंगे, जो सेव हमने काटके रखा था उसे भी एड़ कल लेंगे, और जो पोहा हमने 15 मिनट तक भीगो के रखा था उसे भी एड़ कल लेंगे, और इसकी एक मिक्सी ग्राइंडर में फाइन सी प्यूरी बन पूदी आपनी के बनाना कर लिए तो आप इसके बाद दोस्तों फटाफ़ड से फूड बनाना तैयार करते हैं गैस की फ्लेम और या झीकर्ण विए और यह कप के बराबर का कम हम्यूर बना गर का विल्यायलिया पाच मिनट तक फूड को करचछी की साइता से अच्छे से मिक्स कर लिंगे ताकि फूड में एक भी लम्स ना रहे तो यहां पर आप देख रहे होंगे पांच मिनट दोस्तो लगबग हो चुके हैं और फूड में अब एक भी लम्स नहीं है अब दोस्तों 10 मिनड तक लो और मीडियम फ्लेम में अच्छे से इस फूड को उबाल लीजिए और बीच बीच में कर्ची की सायता से भी चेक करते रहेगा ताकि जो फूड है वो पैन के तले में नीचे नगे यकीन मानिये दोस्तों यह फूड आप अपने बेवी को रेगुलर बेसिस में देंगे तो आपके बेवी की हड्यों की मजबूती होगी आपके बेवी का मानसिक विकास होगा और आपके बेवी को भरपूर मातरा में कैलसियम मिल जाएगा यहाँ पर आप देख रहे होंगे 10 मिनट लगबग हो चुके हैं फूड बनकर अच्छे से रेडी हो गया है फूड की कंसिस्टेंसी आप देख रहे होंगे दोस्तों तो आप इतनी ही रखिएगा क्योंकि पोहे से जब भी फूड बनाते हैं तो कुछ समय रखने के बाद थ काल लेते हैं और अपने सिसू को फूड खिलाने के लिए रेडी कर लेते हैं और दोस्तों अगर आपका बेवी वन यर का हो चुका है तो आप इतनी क्वांटिटी में अपने बेवी को असानी से दे सकते हैं और अगर आपका बेवी साथ महीने से लेके एक साल तक है तो बेवी को ये फूड बहुती पसंद आता है बेवी इस फूड को बहुती चाव से खाता है आप इसी तरीके से अपने बेवी के लिए बनाएंगे तो आपका बेवी बहुती अच्छे से खाएगा और आपके बेवी का तीन से चार घंटे तक असानी से पेट भरा रहेगा तो बस दोस्तो इस वीडियो में इतना ही अगर मेरे द्वारा बताए गई हेल्दी फूड की रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा जादर से जादर शेयर कर दीजेगा और बेल आइपन को क्लिक कर लिजेगा ताकि जब भी नेक्स वीडियो आए आपको नोटिफिकेशन के थुरू असानी से मिल जाए एक बार कमेंट करके जरूर बताएगा कि आपको हमारे द्वारा बताए गई हेल्दी फूड की रेसिपी कैसी लगी तब तक के लिए बाए बाए टेक केर जैमाता दी